गरीबी से संबंधित एक बहुत पावरफुल कोट है, poverty is like punishment. Poverty एक ऐसी सजा है उस क्राइम के लिए जो आपने किया ही नहीं है। आप एग्जाम्पल की सहायता से समझिए। दो लोग, एक तरफ महेश जो गरीब परिवार में पैदा हुआ, दूसरी तरफ सुरेश जो देश के टॉप वन परसेंट जो रिच परिवार हैं उनमें पैदा हुआ। अब देखो, महेश गरीब परिवार में पैदा हुआ, माता-पिता मजदूरी करते हैं और दो वक्त की रोटी भी मुश्किल से कमा पाते हैं। महेश सरकारी स्कूल में पढ़ता है जो पुअरली फंडेड है, ज़्यादा पैसा सरकार उस स्कूल को देती नहीं है, क्वालिटी टीचिंग नहीं है। कभी कभार तो महेश स्कूल भी नहीं जा पाता क्योंकि वो अपने पेरेंट्स की हेल्प करता है पैसा कमाने में। महेश बचपन से ही मालन्यूट्रिशन का शिकार हो गया, ठीक से ब्रेन डेवलप नहीं हो पाया, ठीक से फिजिकल डेवलपमेंट नहीं हो पाई, पढ़ाई बीच में छूट गई। इस वजह से महेश को भी आगे जाके मजदूरी करनी पड़ी। दूसरी तरफ सुरेश एक बहुत अमीर परिवार में पैदा हुआ, शुरू से top notch education, top notch परवरिश, टॉप नोच हेल्थ का ध्यान, एकेडमिक परफॉर्मेंस जबरदस्त, टॉप के बीस स्कूल में पढ़ा डोनेशन देके, और पेरेंट्स का जो बिजनेस था उसी में सेट हो गया। अब मुझे एक बात बताइए, महेश की क्या गलती थी? उसने क्या क्राइम किया था? कोई गलती नहीं थी। आप बोलोगे ये तो किस्मत है। अरे किस्मत नहीं है यार, मतलब सरकार का काम है गरीबी खत्म करना। हम ये नहीं बोल सकते सरकार ने अपनी तरफ से कोशिश की है। सरकार का काम है गरीबी खत्म करना, ऐसे समाज का निर्माण करना जिसमें इतनी सारी इनकम इनइक्वालिटीज ना हो। खैर, डिस्कशन की बात करें, आज डेट दो अप्रैल दो हज़ार चौबीस है। चार इश्यूज डिटेल से डिस्कस करेंगे। सबसे पहले PMLA, prevention of money laundering act, Delhi के सीएम समेत दूसरे लीडर्स पर केस दर्ज होता है। PMLA के तहत ईडी कार्रवाई करती है, काफी कंट्रोवर्सी क्रिएट होती है। तो इस एक्ट से संबंधित आज का पहला आर्टिकल। दूसरा आर्टिकल Fake Job Scam, ये भी काफी इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, देश के युवाओं को कैसे फंसाया जा रहा है। तीसरे नंबर पे इंडिया और China की GDP का कंपैरिजन पिछले तीस सालों में, China कैसे इंडिया से आगे निकल गया। लास्ट में वाइकोम सत्याग्रह सौ साल पूरे हो चुके हैं, यूपीएससी के लिए इंपॉर्टेंट है इस बार के एग्जाम के लिए वाइकोम सत्याग्रह। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। आज के डिस्कशन में फर्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल एक ऐसे एक्ट, एक ऐसे कानून के बारे में जो अपना रास्ता भूल चुका है, अपनी मंजिल को खो चुका है। आप सिलेबस में देखो जीएस पेपर थ्री के इस टॉपिक से और even GS paper second polity से भी इस आर्टिकल को रिलेट किया जा सकता है। सबसे पहले हम ना बैकग्राउंड समझते हैं, आखिरकार क्यों आवश्यकता पड़ी इस प्रकार के एक्ट को लाने की। Prevention of money laundering act दो हज़ार दो, क्या कहानी क्या है पीछे की।
देखो एक एग्जांपल की सहायता से समझिए। आपको पता है हमारे नॉर्थ ईस्ट में बहुत सा ड्रग ट्रैफिक करके लाया जाता है, मतलब इलीगल तरीके से लाया जाता है म्यांमार, लाओस, कंबोडिया, इन देशों से। यहां पर ड्रग की प्रोडक्शन काफी ज्यादा होती है, समझ गए। तो जो इंसर्जेंट्स हैं ना, वो देखो इलीगल तरीके से ड्रग लाते हैं म्यांमार, लाओस, इन देशों से, और ड्रग्स को फिर बेचते हैं नॉर्थ ईस्ट समेत इंडिया के अलग-अलग हिस्सों में, और इससे जो इंसर्जेंट्स हैं वो पैसा कमाते हैं। अब उस पैसे से ना सिर्फ देखो वो अपनी इंसर्जेंसी जारी रखते हैं, मतलब जो लोग इनके साथ में जुड़ते हैं, इंसर्जेंसी का साथ देते हैं, हथियार उठाते हैं, उनको सैलरी वगैरह दी जाती है इस ड्रग्स की ट्रैफिकिंग करके बेच के, बल्कि देखो कई बार ना उस ड्रग्स के पैसे को जो बच जाता है ना, फिर उसको वाइट मनी में कन्वर्ट करने की कोशिश की जाती है, और जो वाइट मनी में कन्वर्ट हो जाता है ये है फिर मनी लॉन्ड्रिंग। मनी लॉन्ड्रिंग का मतलब ये है ना, ब्लैक मनी को वाइट मनी में कन्वर्ट करना। लेकिन देखो ड्रग्स की कमाई का पैसा जो काला धन था, अब उसे वाइट मनी में कन्वर्ट कर दिया गया और उसे अलग-अलग जगह पे लगाया जाता है। फॉर एग्जांपल मूवीज में, आपको याद होगा कुछ साल पहले बहुत बार ये इशू सुर्खियों में आता था कि फिल्मों में अंडरवर्ल्ड का पैसा लगा है, दाऊद का पैसा लगा है मूवीज में। पहले ये इशू निकल के आता था ना बार-बार, वो क्या था? वो मनी लॉन्ड्रिंग तो थी। दाऊद ने गैंगस्टर वाली एक्टिविटीज करके एक्सटोर्शन से पैसा कमाया, अब वो वाइट मनी में कन्वर्ट करने की कोशिश कर रहा है मूवीज में लगा के। खैर मेन जो प्रॉब्लम थी ना वो थी ड्रग ट्रैफिकिंग से कमाया हुआ पैसा। इससे ना सिर्फ इंडिया बल्कि विभिन्न देश चिंतित थे, यूएन भी इससे चिंतित था। तो 1988 में ना United Nations Convention Against Illicit Trade in Narcotics Drugs and Psychotropic Substances ये कन्वेंशन आयोजित हुई, और इस कन्वेंशन में ना विभिन्न देशों से आह्वान किया गया कि आप ना रोकिए ड्रग क्राइम्स और दूसरे कनेक्टेड एक्टिविटीज का जो पैसा है ना उसकी लॉन्ड्रिंग हो रही है, उसे वाइट मनी में कन्वर्ट किया जा रहा है। इससे तो देश की इकोनॉमी पे खतरा होता है, देश की सोवरेनिटी पे इससे खतरा आता है, तो विभिन्न देश इसे रोकें। ये प्रॉब्लम देखो धीरे-धीरे बढ़ती गई। फिर ना सात जी सेवन के साथ जो मेंबर कंट्रीज थे ना, उनका समिट हुआ पेरिस में 1989 में, और उन्होंने ना एक टास्क फोर्स बनाई, फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स, ताकि मनी लॉन्ड्रिंग की जो प्रॉब्लम है उससे निपटा जा सके और इससे संबंधित रिकमेंडेशंस जारी की जा सकें। बाद में 1990 में यूएन जनरल असेंबली ने एक रेजोल्यूशन को अडॉप्ट किया, Political Declaration and Global Programme of Action. इसमें कहा गया विभिन्न देशों को कि आप ना मनी लॉन्ड्रिंग को, खास करके ड्रग मनी की जो लॉन्ड्रिंग होती है उसे रोकने के लिए कानून बनाइए। और फाइनली देखो 2002 में इंडिया ने मनी लॉन्ड्रिंग को रोकने के लिए कानून बनाया। लेकिन इस अभी तक की पूरी कहानी में आपने एक चीज नोटिस की होगी, फोकस जो था वो ड्रग मनी पर था, ड्रग मनी को रोकने पर था। और आपको पता है जो लोग ड्रग ट्रैफिकिंग करते हैं बहुत खतरनाक लोग होते हैं, इस वजह से PMLA यानी prevention of money laundering act को काफी ज्यादा स्ट्रिक्ट बनाया गया था कि ये लोग ना छूट ना जाएं धमका फिरा के, मतलब ऐसा नहीं कि विटनेस को डरा के धमका के उनके बयान पलट जाएं और वो छूट जाएं। इसलिए ना इस कानून को बहुत स्ट्रिक्ट बनाया गया था। मैं आपको एग्जांपल देता हूं, नॉर्मल क्रिमिनल लॉज में और PMLA में क्या फर्क है। प्रिवेंशन ऑफ मनी लॉन्ड्रिंग के तहत किसी के अगेंस्ट केस दर्ज होता है ना, बेल आसानी से नहीं मिलती। सेक्शन 45 के अंतर्गत जो एक्यूज्ड है ना PMLA में, फॉर एग्जांपल अरविंद केजरीवाल दिल्ली के मुख्यमंत्री, उन्हें ना प्रूव करना पड़ता है कि देखो भैया पहली नजर में हम इनोसेंट हैं, हमने क्राइम नहीं किया है। देखो ये बहुत टफ कंडीशन है। एक्यूज्ड को प्रूव करना पड़ता है कि देखो पहली नजर से देखें तो हम इनोसेंट हैं, जबकि नॉर्मल क्रिमिनल लॉज में ना bail is the rule, jail is the exception. मतलब सरकारी वकील को प्रूव करना होता है कोर्ट में कि देखो पहली नजर में ये जो हैं अपराधी हैं, इसलिए इनको बेल ना ग्रांट की जाए। समझ गए? मतलब PMLA में जो बर्डन है किस पे है, पीएलएम, PMLA में बर्डन जो है वो एक्यूज्ड पे आ गया है कि आपको प्रूव करना पड़ेगा कि हम पहली नजर में आप एक्यूज्ड नहीं हो, आप इनोसेंट हो। जबकि नॉर्मल क्रिमिनल लॉज में जो बर्डन होता है वो सरकारी वकील पे होता है। दो तीन और प्रोविजन भी देखिए। PMLA केस में ना जब केस दर्ज होता है, अभी एक्यूज्ड के खिलाफ जांच चल ही रही है, जांच के बीच में ही अगर लगता है ईडी को कि ये जो प्रॉपर्टी है एक्यूज्ड ने कमाई है क्राइम प्रोसीड से, यानी क्राइम करके ये पैसा कमाया है और उसकी प्रॉपर्टी है, तो जांच के दौरान ही प्रॉपर्टी को अटैच किया जा सकता है। लेकिन नॉर्मल क्रिमिनल केसेस में जब कन्विक्शन हो जाए उसके बाद ही प्रॉपर्टी को अटैच किया जाता है, पहले नहीं। जैसे नीरव मोदी का केस है, नीरव मोदी के खिलाफ ट्रायल अभी भी चल रहा है, बिना किसी ट्रायल बिना किसी कन्विक्शन के ईडी ने हजारों करोड़ की जो प्रॉपर्टीज हैं वो अटैच कर ली। लेकिन नॉर्मल फ्रॉड में ऐसा नहीं होता। अब नेक्स्ट है रिकॉर्डिंग ऑफ स्टेटमेंट्स। अब देखो PMLA केसेस में ना एक्यूज्ड अगर जेल में फॉर एग्जांपल ईडी की कस्टडी में स्टेटमेंट देता है, अपने ही खिलाफ मान लीजिए दे देता है कि हाँ मैंने अपराध किया है, तो वो कोर्ट में ना मान्य है। लेकिन नॉर्मल क्रिमिनल केसेस में पुलिस के द्वारा जो स्टेटमेंट रिकॉर्ड की जाती है, एक्यूज्ड मान लेता है पुलिस कस्टडी में कि हाँ मैंने अपराध किया है, तो वो कोर्ट में मान्य नहीं होती हैं।
पॉइंट समझ गए ना? PMLA केसेस में अगर एक्यूज्ड, फॉर एग्जांपल अभी दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल बोलते हैं, मान लेते हैं ईडी कस्टडी में कि हाँ मैंने अपराध किया है, तो कोर्ट में उस स्टेटमेंट को एज ए एविडेंस के तौर पे स्वीकार किया जा सकता है, लेकिन नॉर्मल क्रिमिनल केसेस में ये पॉसिबल नहीं है। लास्ट एग्जांपल देख लीजिए, PMLA ना, PMLA में कई सारी सर्कमस्टांसेस में एक्यूज्ड को बोला जाता है कि ये आपकी प्रॉपर्टी है, प्रूव कीजिए कि ये आपने लीगल तरीके से कमाई है, प्रूव कीजिए। लेकिन नॉर्मल क्रिमिनल केसेस में ना सरकारी वकील के ऊपर बर्डन होता है कि वो दिखाए कि देखो यहां से करप्शन किया और करप्शन का पैसा ये देखो यहां पे इस प्रॉपर्टी में लगाया। तो देखो अभी तक की डिस्कशन में कहानी आपको पता लग गई क्यों PMLA आया, क्या फर्क है नॉर्मल क्रिमिनल लॉज और PMLA के बीच में, ये भी आपको समझ में आ गया। अब देखो राइटर ये बोलते हैं PMLA वैसे तो आया था देखो ड्रग मनी की लॉन्ड्रिंग को प्रिवेंट करने के लिए, फोकस ड्रग मनी पे था, लेकिन ना समय समय पर जब से ये एक्ट आया है तब से लेके अभी तक कई सारे दूसरे छोटे छोटे ऑफेंसेस भी अब PMLA के अंतर्गत आते हैं। जैसे 2009 में प्रिवेंशन ऑफ करप्शन एक्ट को भी PMLA के शेड्यूल में डाल दिया गया। मतलब कि देखो किसी सरकारी बाबू ने करप्शन करके और मनी लॉन्ड्रिंग की है, करप्शन करके रिश्वत ली और रिश्वत का काला धन वाइट मनी में कन्वर्ट किया, तो उसके खिलाफ भी ईडी जांच कर सकती है। ये तो सिर्फ मैंने आपको एक एग्जाम्पल दिया, ऐसे और बहुत सारे ऑफेंसेस हैं जो अब PMLA के अंतर्गत आते हैं। जैसे एक है ब्रीच ऑफ ट्रस्ट, ट्रस्ट तोड़ने से संबंधित जो ऑफेंस है वो भी PMLA के अंतर्गत आता है। राइटर कहते हैं देखो करप्शन एक बहुत बड़ी चुनौती है, ये बात सच है, बट आप एक चीज देखिए, PMLA लाया गया था ड्रग मनी को, ड्रग मनी की प्रोसीड्स को व्हाइट मनी में कन्वर्ट होने से रोकने के लिए। इसी वजह से PMLA में जो प्रोविजंस हैं बहुत ज्यादा स्ट्रिक्ट हैं, बहुत ही ज्यादा स्ट्रिक्ट हैं, जो हमने शुरुआत में डिस्कस किया। क्योंकि देखो प्रोविजन इसलिए भी स्ट्रिक्ट रखे गए थे क्योंकि ड्रग मनी की लॉन्ड्रिंग से ना देश की इकोनॉमी, देश की सोवरेनिटी डिस्टेबलाइज होती है। बट देखो करप्शन से रिलेटेड केसेस है ना, उनसे देश की सोवरेनिटी पर ज्यादा असर नहीं पड़ता। अब ये बात देखो डिबेटेबल हो सकती है, आप में से बहुत से लोग मानेंगे कि नहीं सर करप्शन भी एक बहुत बड़ा इशू है और करप्शन जो लोग करते हैं उन पर भी स्ट्रिक्ट प्रोविजंस लागू होने चाहिए। लेकिन राइटर कहना चाहते हैं बात सिर्फ करप्शन की नहीं है, करप्शन एक एग्जाम्पल है और बहुत सारे ऑफेंस जो हैं अब वो PMLA के अंतर्गत आते हैं। अब उन पर लगते हैं स्ट्रिक्ट प्रोविजंस, बहुत ही ज्यादा स्ट्रिक्ट प्रोविजंस, जैसे कि बेल नहीं मिलती आसानी से और ईडी की कस्टडी में जो स्टेटमेंट दी जाती है वो कोर्ट में इस्तेमाल की जा सकती है एज ए सबूत। तो राइटर का मानना है कि ड्रग मनी को छोड़ के दूसरे जो ऑफेंसेस है ना, उसके लिए कम से कम एक्यूज्ड को कुछ राइट्स मिलने चाहिए। बाकी क्रिमिनल लॉज की तरह। बाकी क्रिमिनल लॉज में क्या होता है, bail is the norm, jail is the exception. और पुलिस कस्टडी में कोई भी स्टेटमेंट दी जाती है तो वो कोर्ट में एविडेंस के तौर पे मान्य नहीं होती। ये अधिकार मिलते हैं एक्यूज्ड को। तो ड्रग मनी को छोड़ के बाकी ऑफेंसेस में ना ये अधिकार एक्यूज्ड को मिलने चाहिए। PMLA आया था बहुत खतरनाक लोगों से निपटने के लिए जो ड्रग ट्रैफिकिंग करते हैं, लेकिन अब PMLA के स्ट्रिक्ट से स्ट्रिक्ट प्रोविजंस का इस्तेमाल किया जाता है नॉर्मल क्रिमिनल्स से भी निपटने के लिए, जो कि देखो गलत है, ऐसा राइटर का मानना है। लास्ट में राइटर ये बोलते हैं, जैसे देखो बेल प्रोविजंस काफी ज्यादा डिफिकल्ट है ना PMLA में, बेल मिलना बहुत ज्यादा डिफिकल्ट है। अब इस चीज को ना अनकॉन्स्टिट्यूशनल करार दिया था 2018 में सुप्रीम कोर्ट की एक बेंच ने। केस का नाम था Nikesh Tarachand Shah versus Union of India. दो जजेस की बेंच ने कहा था इतने डिफिकल्ट प्रोविजंस बेल मिलने में, ये देखो किसी भी सिटीजन के आर्टिकल 14 और आर्टिकल 21 का वायलेशन है। लेकिन जैसे ही सुप्रीम कोर्ट की वर्डिक्ट आए ना, तो तुरंत के तुरंत पार्लियामेंट में फिर से अमेंडमेंट करके ये प्रोविजंस रिस्टोर कर दिए गए। बाद में देखो सुप्रीम कोर्ट की तीन जजेस की बेंच ने इसे सही ठहराया और बोला कि देखो लेजिस्लेचर अपनी तरफ से कानून में कोई भी फेरबदल कर सकता है। बात समझ में आई आपको? सुप्रीम कोर्ट की दो जजेस की बेंच ने स्ट्रॉन्ग डिसीजन दिया था इस पे कि यार इतना मुश्किल नहीं होना चाहिए बेल मिलना, लेकिन बाद में पार्लियामेंट ने फिर से इसे रिस्टोर कर दिया, नलीफाई कर दिया दो जजेस की बेंच के फैसले को, और फिर बाद में तीन जजेस की बेंच ने कहा कि पार्लियामेंट ने जो किया है वो सही किया है। कंक्लूजन में ना राइटर बोलते हैं 1978 के केस में जस्टिस वी आर कृष्णा अय्यर ने ना एक बात बोली थी, जब बेल रिफ्यूज की जाती है ना तो देखो जो एक्यूज्ड है जिसपे अभी अपराध साबित नहीं हुआ है उसकी जो पर्सनल लिबर्टी है ना वो खो जाती है, और ये एक इंपॉर्टेंट फंडामेंटल राइट है हमारे संविधान के आर्टिकल 21 में। हम यानी जुडिशरी ऐसा नहीं अलाउ कर सकते कि किसी भी नागरिक की जो पर्सनल लिबर्टी है, right to life with dignity है, वो फंडामेंटल राइट उससे छिने। लेकिन देखो 1978 से लेके अभी तक हम बहुत दूर आ चुके हैं। इवन कई बार जुडिशरी दिमाग नहीं लगाती, सिर्फ टेक्निकलिटीज देखती है लॉ की, लेकिन ये नहीं देखती किस प्रकार से ये जो कानून है सिविल लिबर्टीज को वायलेट करता है। तो ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया, चलते हैं आगे। इसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल देखो, ईस्ट में हमारे जो पड़ोसी देश है ना, जैसे म्यांमार, कंबोडिया, यहां पर ना बहुत सारे सिंडिकेट Fake Job Scam चला रहे हैं। इस पूरे आर्टिकल में समझेंगे कैसे, और बहुत सारे इंडियंस भी देखो इन फेक, Fake Job Scam का शिकार बन रहे हैं। आप जहां देखो जीएस पेपर 3 में एम्प्लॉयमेंट से इस आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो, और दूसरी तरफ आप आईआर में इंडिया एंड नेबरहुड रिलेशंस से भी इस आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। इंट्रोडक्शन में देखो राइटर बोलते हैं, China के बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव से होने वाले डेट ट्रैप के बारे में तो देखो हम सबको पता है, और इसका सबसे बड़ा एग्जाम्पल हमने देखा श्रीलंका में किस प्रकार से हम्बनतोता पोर्ट China को लीज पर दे दिया गया, क्योंकि श्रीलंका जो है वो डेट नहीं चुका इसका China का। लेकिन देखो एक और एस्पेक्ट है, China का ये जो प्रोजेक्ट है ना बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव, ये ऑर्गेनाइज्ड क्राइम में भी काफी ज्यादा कंट्रीब्यूट कर रहा है, जैसे fake job scam, cyber fraud, human trafficking, crypto fraud. ये पूरी की पूरी जो इंडस्ट्री है ना 15 बिलियन डॉलर्स की बन चुकी है, और इसमें कंपनी की जगह ना कंपाउंड होता है जहां लाखों लोगों को ट्रैप करके उनसे फ्रॉड करवाया जाता है। समझ गए? जैसे एग्जांपल आपको देता हूं, डिटेल से आएगा अभी। जैसे इंडिया में बहुत सारे युवा लोगों को फंसाया, फंसाया जाएगा कि आपको जॉब दी जाएगी, आप म्यांमार में आ जाइए या फिर कंबोडिया में आ जाइए। अब हमारे देश का यूथ, मान लीजिए कुछ युवा लोग चले जाते हैं म्यांमार में, तो वहां पे ना ये सिंडिकेट एक्टिव हैं, वो उनको ना एक कंपाउंड में बंद कर देते हैं जिनको जॉब के नाम पे बुलाया गया है दूसरे देशों से। कंपाउंड में बंद करके फिर उनसे स्कैम करवाया जाता है, दूसरे लोगों को लूटा जाता है। कैसे देखो लूटा जाता है, क्या मेथडोलॉजी है, अभी सब आएगा आर्टिकल में। देखो रिसेंटली ना इंडिया के 5000 लोगों के कंबोडिया में फंसने की न्यूज आती है, जिसमें करीब 250 लोगों को तो रेस्क्यू कर लिया गया। अभी फॉरेन मिनिस्ट्री इंटरपोल के साथ मिलके ऑपरेशन चला रही है ताकि बाकी इंडियंस जो कंबोडिया में फंसे हैं उन्हें भी बचाया जा सके। तो अब सवाल ये उठता है कि आखिरकार कंबोडिया और बाकी साउथ ईस्ट एशिया में इतने बड़े स्केल पे ऑर्गेनाइज्ड क्राइम कैसे फ्लोरिश कर रहा है, कैसे भारत के लोगों को फंसा के या फिर दुनिया के अलग-अलग देशों के लोगों को फंसाकर कंबोडिया में ले जाया गया और वहां पे एक कंपाउंड में बंद करके उनसे फ्रॉड करवाया जा रहा है। दरअसल देखो China में ना कैसीनो और गैम्बलिंग माफिया बहुत पावरफुल हो चुके थे, जिससे परेशान होकर China ने ना कैसीनो पर बैन लगा दिया लेकिन फिर ये जो माफिया थे ना, ये साउथ ईस्ट एशिया की बाकी कंट्रीज में जाके कैसीनो और गैम्बलिंग बिजनेस इन्होंने स्टार्ट कर दिया और बहुत पावरफुल हो गए ये लोग। China से आगे कंबोडिया, म्यांमार इन देशों में, थाईलैंड इन देशों में। पर जब देखो यहाँ की कंट्रीज भी, थाईलैंड, कंबोडिया, म्यांमार, इन देशों को भी लगने लगा कि यार ये कैसीनो और गैम्बलिंग का बिजनेस तो देश के लोगों को नुकसान पहुंचा रहा है, लोगों ने भी विरोध करना स्टार्ट किया, तो इन देशों ने भी कैसीनो और गैम्बलिंग पर बैन लगा दिया। समझ गए? तो ये गैम्बलिंग और कैसीनो माफिया वाले थे जो अभी तक थाईलैंड, म्यांमार, कंबोडिया जैसे देशों में इस्टाब्लिश हो चुके थे, अब उनके बिजनेस पे तो बैन लगा दिया गया। तो इन माफिया लोगों ने ना एक नया काम स्टार्ट किया, ऑनलाइन फ्रॉड। ऑनलाइन फ्रॉड मतलब ऑनलाइन स्कैम करवाना। ऑर्गेनाइज तरीके से ये करवा, करना स्टार्ट कर दिया उन माफियाओं ने जो चाइनीज माफिया थे, लेकिन साउथ ईस्ट एशिया के दूसरे देशों में आके अब एक्टिविटीज कर रहे थे। इसी वजह से देखो इस पूरे ऑर्गेनाइज्ड क्राइम में China का रोल सबसे इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस पूरे सिंडिकेट को चलाने वाले कौन हैं? चाइनीज माफिया हैं। इन्होंने जहां भी सेंटर या कंपाउंड बनाया वो बिल्डिंग किसी ना किसी प्रकार से China के बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव से रिलेटेड थी, या तो इस इनिशिएटिव के अंतर्गत बनी हुई थी या फिर किसी और प्रकार से इनडायरेक्टली इस प्रोजेक्ट से रिलेटेड थी। समझ गए? देखो साउथ ईस्ट एशिया की कंट्रीज जैसे ये कंबोडिया, म्यांमार, थाईलैंड, इनमें ना China ने बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के तहत अच्छा खासा इन्फ्लुएंस बना रखा है, जिससे चाइनीज माफिया ने इन देशों की गवर्नमेंट और ऑफिशियल्स के साथ साठगांठ कर ली कि भैया हम जो ये ऑनलाइन फ्रॉड करके पैसा कमाएंगे ना, उसका एक हिस्सा हम आपको भी देंगे, बदले में आप हमें कुछ नहीं कहेंगे, आप हमें प्रोटेक्शन प्रोवाइड करेंगे। यही होती है ना प्रोटेक्शन मनी। और वैसे भी ये जो देश है ना, कंबोडिया, लाओस, थाईलैंड, ये करप्शन के मामले में देखो बहुत ज़्यादा पिछड़े हुए हैं। करप्शन परसेप्शन इंडेक्स फॉर 2022, ये इंडेक्स कहता है 180 देशों में फिलीपींस की रैंक कितनी? 116। लाओस की रैंक कितनी? 126। कंबोडिया की रैंक कितनी? कंबोडिया की रैंक तो और भी खराब है, 150। इसके बाद अब हम समझते हैं ये पूरा जो स्कैम है ना, जॉब फ्रॉड स्कैम, ये चलता कैसे है। देखो ये पूरा ना सिस्टमेटिक ढंग से चलता है, ऑर्गेनाइज ढंग से चलता है। जैसे मैंने आपको शुरुआत में बताया, अब इंडिया में ना अनएम्प्लॉयमेंट की समस्या आपको पता है बहुत ज़्यादा है। यहाँ पे कुछ यूथ जो कम पढ़े लिखे हैं या फिर नाम नाम के पढ़े लिखे हैं, उनको इस प्रकार की एडवर्टाइजमेंट दिखाई जाती है कि आप म्यांमार में आके जॉब कीजिए या कंबोडिया में आके जॉब कीजिए, आपको लाखों रुपए मिलेंगे। तो ये जो युवा लोग हैं ना, वो फंस जाते हैं। बाद में जब वो पहुंचते हैं इन देशों में, फॉर एग्जाम्पल कंबोडिया में, अब वहां पे ना ये माफिया ऐसे युवा लोगों को एक कंपाउंड में बंद कर देते हैं।
कंपाउंड में बंद करके उनसे उनके पासपोर्ट्स वगैरह छीन लिए जाते हैं और फिर इनको मजबूर किया जाता है कि आप ऑनलाइन स्कैम कीजिए, फर्दर स्कैम कीजिए और ऑनलाइन स्कैम से आप पैसे कमा के हमें दीजिए। जिनको ट्रैप किया गया है कंपाउंड के अंदर, वो पैसे अगर नहीं कमाते तो उनको फिर टॉर्चर किया जाता है, उनको और खराब कंपाउंड में भेज दिया जाता है। अब चूंकि ये सारे जो युवा लोग हैं दूसरे देशों से आए हैं, फंस के आए हैं, यहाँ पे और ज़्यादा फंस गए हैं, तो लोकल गवर्नमेंट इतना ज़्यादा कुछ बोलती नहीं है। क्यों? क्योंकि लोकल लोग नहीं हैं इन कंपाउंड्स में, बाहर के लोग हैं। कंपाउंड्स के अंदर जो भी एक्टिविटीज चल रही हैं उनसे मुंह फोड़ लेती हैं इन देशों की सरकारें। कंबोडिया, थाईलैंड, म्यांमार कुछ नहीं बोलती कंपाउंड के अंदर क्या चल रहा है। कंपाउंड के अंदर ही छोटी-छोटी डॉर्मिटरीज बनी हुई हैं जहां पे यूएन का मानना है कि ऐसे कंपाउंड्स में ना आज के समय में दो से तीन लाख लोग फंसे हुए हैं और काम कर रहे हैं। विक्टिम्स को बकायदा टारगेट दिया जाता है कि ऐस इतना पैसा हमें कमा के दीजिए और नहीं कमाओगे तो फिर टॉर्चर स्टार्ट। कैसे जो कंपाउंड के अंदर ट्रैप हैं उनसे कैसे फ्रॉड करवाया जाता है? जैसे देखो, एक बहुत फेमस स्कैम होता है पिग बुचरिंग स्कैम। इसमें क्या है, जो फ्रॉड करने वाले लोग हैं ना, उनको बोला जाता है कि एक फेक सोशल मीडिया प्रोफाइल बनाइए, लड़कियों की प्रोफाइल बना ली जाती है, फिर कोशिश की जाती है ऑनलाइन बातचीत स्टार्ट करने की, एक इमोशनल रिलेशनशिप बनाने की। जब देखो इमोशनल रिलेशनशिप बन जाती है तो फिर सामने वाले को बोला जाता है कि या तो मैं मुसीबत में हूं, मुझे पैसे दे दीजिए, बहुत ज़रूरत है, मुझे मारा पीटा जा रहा है, या फिर झांसे में लेके बोला जाता है कि इस चीज़ में इन्वेस्ट कर दीजिए, बहुत कमाई होगी, बीस दिन में पैसा डबल हो जाएगा, ऐसे सपने दिखाए जाते हैं। ये है पिग बुचरिंग स्कैम। फिर उसके बाद है पार्सल स्कैम। पार्सल स्कैम, इसमें क्या होता है, पहले भी हमने ये डिस्कस किया था। फोन आता है एक कि ना आपका एक पार्सल मुंबई में पकड़ा गया है और इसमें ड्रग्स हैं, अब आपको गिरफ्तारी देनी पड़ेगी। आप इनकार करते हो, नहीं ये पार्सल मेरा नहीं है, लेकिन सामने वाले जो फ्रॉड करने वाले लोग हैं ना, बकायदा पुलिस ड्रेस में आपको दिखेंगे ऑनलाइन वीडियो कॉल में और बोलेंगे कि ठीक है आपका नाम काट देंगे, आप इतना पैसा दीजिए, ब्लैकमेलिंग की जाती है। अब इस प्रकार का जो फ्रॉड है ना बहुत होता है। आप बोलोगे कि यार इतना भी नहीं समझ में आता लोगों को, यार आप लोग ना अलग हो, आपके पास में इतनी नॉलेज है, एक एक चीज़ आपको पता है, कौन सी एजेंसी आपसे कब कांटेक्ट कर सकती है, आपको हर एक चीज़ पता है, एजेंसी का पता है किस एजेंसी का फ़ोन आ सकता है, आप एक मिनट में चेक कर लोगे, कोरियर की डिटेल मांग लोगे, सब मांग लोगे, लेकिन आम जनता को इतना नहीं पता होता, फंस जाते हैं लोग। वैसे देखो बहुत सारे इंडियंस चूंकि कंबोडिया जैसे देशों में फंसे हुए हैं, तो इंडिया इंटरपोल के साथ मिलके ऑपरेशन स्टॉर्म चला चुका है, जिसकी मदद से इंडियंस को रेस्क्यू किया जा रहा है। होम मिनिस्ट्री ने एंटी ट्रैफिकिंग सेल बनाई है जो डिस्ट्रिक्ट लेवल से ही ट्रैफिकिंग रोकने का प्रयास करती है। इंडिया ने United Nation Convention on Transnational Organised Crime को भी रेटिफाई किया है ताकि ह्यूमन ट्रैफिकिंग के मुद्दे पर यूएन के दूसरे मेंबर कंट्रीज के साथ में कोऑपरेशन किया जा सके। वे फॉरवर्ड में कहा जाता है, कई बार देखो होता यह है, अब ऐसे लोग देखो म्यांमार से ऑपरेट कर रहे हैं, अब इंडिया के यूथ वहां पे फंस जाते हैं, तो कई बार भारत की सरकार भी हेल्पलेस फील करती है। लिवरेज जब आपकी ज़्यादा ना हो कंबोडिया के ऊपर, कंबोडिया के China के साथ में अच्छे रिलेशन है, तो सरकार हेल्पलेस फील करती है कि कुछ कर भी नहीं सकते, हमारे लोग वहाँ पे फंसे हुए हैं। तो सबसे बेस्ट तो देखो लॉन्ग टर्म स्ट्रेटजी यही होनी चाहिए, बेसिक अवेयरनेस क्रिएट किया जाए कि भाई इस तरह के फ्रॉड एक्टिव हैं, आप फर्स्ट फर्स्ट मत जाना। सरकार देखो कोशिश करती है कैंपेन चलाने की, अवेयरनेस चलाने की, लेकिन जिस हिसाब से फ्रॉड बढ़ रहे हैं ना, उस हिसाब से अवेयरनेस कैंपेन नहीं चल रहा है। गवर्नमेंट को ना प्राइवेट सेक्टर के साथ मिलकर जॉब अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट करनी चाहिए। ये तो चलो वैसे वाला पॉइंट है, बहुत ज़्यादा कॉमन, बहुत ज़्यादा जनरल। खैर ज़्यादा पॉइंट्स दिए नहीं हुए वे फॉरवर्ड में। आप बताइए क्या होना चाहिए, कैसे इस प्रकार के फ्रॉड्स को रोका जा सकता है आपकी नज़र में? जो भी पॉइंट्स है सोच के आप कमेंट बॉक्स में बताइए। इसके बाद देखो इंडियन एक्सप्रेस का एक इंपॉर्टेंट आर्टिकल है। बेसिकली देखो कंपैरिजन है इंडिया और China के बीच में, पिछले 30 सालों में दोनों देशों की जीडीपीज कैसे बढ़ी हैं। आप ना टेबल्स और ये चार्ट्स के माध्यम से समझने की कोशिश कीजिए। देखो आपको जान के हैरानी होगी, शायद 1990 में ना इंडिया और China की इकोनॉमी में कोई खास डिफरेंस नहीं था। जहां इंडिया की नॉमिनल जीडीपी थी उस समय point three two one trillion dollars और China की नॉमिनल जीडीपी थी point three nine five trillion dollars, यानी इंडिया की जीडीपी का साइज China की जीडीपी का ऑलमोस्ट 81% था। लेकिन देखो 2000 वाला जो दशक था ना, 2000 आते आते इंडिया की नॉमिनल जीडीपी का साइज हो गया point four six trillion dollars, जबकि China आगे निकल गया 1.21 ट्रिलियन डॉलर्स। तो इंडिया की इकोनॉमी का साइज China की इकोनॉमी के साइज का 38% रह गया।
फिर 2010 आते आते क्या हुआ, इंडिया की नॉमिनल जीडीपी कितनी, 1.7 ट्रिलियन डॉलर्स, और China की तो और भी बढ़ गई 6.1 ट्रिलियन डॉलर्स। इंडिया की इकोनॉमी China की इकोनॉमी के मामले में कितनी, 28%। फिर 2022 आया, इंडिया की इकोनॉमी का साइज कितना, 3.4 ट्रिलियन डॉलर्स, और China की इकोनॉमी का साइज तो बढ़ के 18 ट्रिलियन डॉलर्स हो चुका है। यानी इंडिया की इकोनॉमी China के मुकाबले में कितनी, सिर्फ 19%। बेसिकली देखो दो दशक जो थे ना, एक नाइन्टीज वाला दशक, एक 2000 वाला दशक, ये China के लिए ना बहुत ज्यादा गेम चेंजर साबित हुए। नाइन्टीज वाला दशक जो था ना, इसमें इंडिया की एवरेज ग्रोथ रेट रही जहां सिर्फ 5.8%, China की एवरेज ग्रोथ रेट नाइन्टीज वाले दशक में रही 10%। फिर 2000 वाला जो दशक था ना, 2010 से लेके 2000 से लेके 2010 के बीच का समय, इंडिया की एवरेज ग्रोथ रेट 6.3%, China की एवरेज ग्रोथ रेट 10.4%। फिर आया 2010 से लेके 2022 वाला डेकेड, इंडिया की एवरेज ग्रोथ रेट रही 5.9%, China की एवरेज ग्रोथ रेट रही 7%। तो बेसिकली 1990 से लेके 2010 के बीच के ये जो 20 साल है ना, इन 20 सालों में China बहुत ज्यादा आगे निकल गया। आज के आज के समय में पर कैपिटा इनकम आप देखोगे ना, तो इंडिया की पर कैपिटा इनकम 2411 है। India lower middle India lower middle income country में आता है, China upper middle income country में आता है। 1990 से लेकर 2022 के बीच में China की इकोनॉमी जहां 45 टाइम्स बढ़ चुकी है, इंडिया की इकोनॉमी सिर्फ 10 गुना बढ़ी है। इवन इस टेबल से सिचुएशन और भी क्लियर होगी। 1990 में इंडिया और China दोनों बिल्कुल पास-पास थे, लेकिन फिर China बढ़ता गया, बढ़ता गया, बढ़ता गया। अब इंडिया की भी बारी है, अगर इंडिया अपनी ग्रोथ रेट को सस्टेन कर लेता है तो China के मुकाबले आ सकता है, लेकिन देखो डगर आसान नहीं है। राइटर कहते हैं विकसित भारत बनने की जर्नी पर है इंडिया, लेकिन इंडिया को ना पर कैपिटा इनकम पे ज़्यादा फोकस करना चाहिए बजाय के जीडीपी पे, क्योंकि ना पर कैपिटा इनकम पे इंडिया फोकस करेगा तो वो जो डेवलपमेंट आएगी ना वो सस्टेनेबल डेवलपमेंट होगी, वो इंक्लूसिव डेवलपमेंट होगी, अमीर और गरीब के बीच में खाई बहुत ज़्यादा नहीं होगी। जीडीपी तो देखो ऐसे भी एक्सपेंड हो सकती है कि चुनिंदा लोगों के पास में पैसा आ गया, चुनिंदा लोग बहुत ज़्यादा अमीर हो गए, लेकिन ऐसी डेवलपमेंट इंडिया को नहीं लाने की कोशिश करनी चाहिए, इसलिए फोकस होना चाहिए पर कैपिटा पे, समझ गए, पर कैपिटा इनकम पे। तो ये कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट्स थे जो हमने जाने। अब लास्ट में वाइकोम सत्याग्रह से संबंधित आर्टिकल हम डिस्कस कर लेते हैं। 100 साल पूरे हो चुके हैं वाइकोम सत्याग्रह को, और यूपीएससी आपको पता है ऐसी ऐसी चीजों पे क्वेश्चन बहुत पूछती हैं।
जब किसी इवेंट को 100 साल, 75 साल, 50 साल, 25 साल पूरे हो जाते हैं तो वो एग्जाम पर्सपेक्टिव से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। 30 मार्च 1924 को एक मूवमेंट स्टार्ट हुई थी। चलिए डिटेल से डिस्कस करते हैं। आप जीएस पेपर 2, एसे एथिक्स और जीएस पेपर 1 में हिस्ट्री से भी इस आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। वाइकोम सत्याग्रह है क्या? देखो 1924 और 1925 में 20 महीनों तक चला ये सत्याग्रह, वाइकोम सत्याग्रह। ये सत्याग्रह अनटचेबिलिटी के अगेंस्ट था। पुराने समय में पूरे भारत में कई कई जगहों पर और केरल में कास्ट सिस्टम बहुत ज़्यादा प्रिविलेंट था। सो कॉल्ड लोअर कास्ट के जो हिंदूज थे उनको मंदिरों में एंटर नहीं करने दिया जाता था और ना सिर्फ मंदिरों में बल्कि मंदिर की तरफ जाने वाली जो रोड्स थीं उन पर भी एंट्री बैन होती थी लोअर कास्ट के लोगों की। काकीनाडा में मीट ऑर्गेनाइज हुई थी कांग्रेस पार्टी की 1923 में। उस समय टी के माधवन इन्होंने एक रिपोर्ट प्रेजेंट की थी कि डिस्क्रिमिनेशन कितना ज़्यादा हो रहा है लोअर कास्ट के लोगों के साथ और डिप्रेस्ड सेक्शंस के साथ। तो उसके बाद ये आवश्यकता महसूस हुई थी एक मूवमेंट चलाई जाए अनटचेबिलिटी के अगेंस्ट। तो केरल में एक कमेटी को फॉर्म किया गया था जिसमें अलग-अलग कास्ट के लोग थे और उस कमेटी को लड़ाई लड़नी थी अनटचेबिलिटी के अगेंस्ट। कमेटी के चेयरमैन थे के कलप्पम, कमेटी में टी के माधवम मेनन और के नीलाकांतन नंबूथरी और टी आर कृष्णा स्वामी अय्यर, ये सब लोग शामिल थे। फरवरी 1924 में उन्होंने डिसाइड किया कि केरला पर्यटनम को लॉन्च किया जाए। ये एक टेम्पल एंट्री मूवमेंट थी ताकि सभी लोगों को अधिकार मिले, चाहे वो किसी भी कास्ट का हो, मंदिर में एंटर करने का और भगवान की पूजा करने का। केरल में एक जगह है वाइकोम, वाइकोम में शिव टेम्पल है, वहां पर यह मूवमेंट केंद्रित थी। और ये वाइकोम जो है आज के समय में केरल के कोट्टायम डिस्ट्रिक्ट में आता है। उस समय देखो डिप्रेस सेक्शंस के लोग जिनके साथ डिस्क्रिमिनेशन हो रहा था केरल में, वो थे इजावा। और नारायण गुरु, श्री नारायण गुरु का नाम आपने सुना होगा, स्पेक्ट्रम में उनके बारे में लिखा भी हुआ है। उन्होंने ये स्लोगन दिया था, one God one religion one caste. Shri Narayan Guru ने अनटचेबिलिटी के अगेंस्ट और टेम्पल एंट्री के पक्ष में बहुत इंपॉर्टेंट भूमिका निभाई। श्री नारायण गुरु भी इजावा कास्ट से थे। तो ये तो हमने काइंड ऑफ बेसिक चीज़ें डिस्कस की वाइकोम सत्याग्रह के बारे में, लेकिन क्वेश्चन ये उठता है गांधी जी का क्या रोल था इस वाइकोम सत्याग्रह में। आर्टिकल में कहा जाता है, देखो वैसे ना तो गांधी जी ने इस सत्याग्रह को लीड किया और ना ही बहुत बड़े स्केल पे पार्टिसिपेट किया, लेकिन जब ये सत्याग्रह चल रहा था, 20 महीनों का ये सत्याग्रह था 1924 और 1925 में, और जब ये सत्याग्रह चल रहा था तो 10 दिनों के लिए गांधी जी ने विजिट किया था वाइकोम में जहां पर यह सत्याग्रह चल रहा था। और इसके अलावा वैसे समय समय पर गांधी जी से कंसल्ट कर रहे थे वो लोग जो पार्टिसिपेट कर रहे थे इस सत्याग्रह में डायरेक्टली। तो उन्हीं 10 दिनों के बारे में बताया जा रहा है इस आर्टिकल में। आर्टिकल में बताया जाता है 9 मार्च 1925 को शाम को 6 बजे वो वाइकोम में पहुंचे। वैसे प्लान के अनुसार उन्हें 4 बजे पहुंचना था, देरी इसलिए हुई थी क्योंकि बोट्स गई थी गांधी जी का welcome करने के लिए और गांधी जी ने मना कर दिया था। उन्होंने कहा था कि बोट्स को यहाँ से ले जाओ, मैं अपना स्वागत नहीं चाहता। तो एक बात राइटर के द्वारा ये बोली जाती है, स्ट्रगल के दौरान गांधी जी ने बहुत सारे ऐसे काम किए कि जो आइडियली सही थे, मोरली सही थे, लेकिन उनसे जो उनके सपोर्टर्स थे उनकी स्पिरिट डाउन होती थी। लेकिन आज के समय में जैसे कई लीडर्स अपने सपोर्टर्स की विश के सामने घुटने टेक देते हैं, गांधी जी ऐसे नहीं थे। वो अपने मोरल्स को, वैल्यूज को कभी नहीं छोड़ते थे, चाहे बेशक सपोर्टर्स नाराज ही क्यों ना होते हों। मतलब सपोर्टर्स की विश के सामने, गलत विश के सामने गांधी जी घुटने नहीं टेकते थे। उसके बाद देखो एक एक डिटेल डिस्कस की हुई है जो कि इंपॉर्टेंट नहीं है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर यह बताया जाता है, जैसे ही गांधी जी ने एंटर किया वाइकोम में, welcome address के दौरान स्टेज पर जब गांधी जी बैठे हुए थे तो उन्होंने एक रजिस्टर्ड मेल को प्राप्त किया जिसमें ऑर्थोडॉक्स ब्राह्मण्स अनटचेबिलिटी के पक्ष में बोल रहे थे और गांधी जी के स्टैंड को क्रिटिसाइज कर रहे थे। लेकिन उस दिन गांधी जी का मौन व्रत था, उन्होंने कुछ नहीं बोला, वो सीधा सत्याग्रह आश्रम में चले गए। तो इस प्रकार की डिटेल्स कहीं इस्तेमाल नहीं हो सकती। इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स हैं इस आर्टिकल में वो ये हैं, गांधी जी ने अपने 10 दिनों के दौरान सभी स्टेक होल्डर से कंसल्ट किया। श्री नारायण गुरु जो लीड कर रहे थे इस सत्याग्रह को, उनसे कंसल्ट किया गांधी जी ने, उनके साथ मीटिंग की। महारानी रीजेंट, दीवान, पुलिस कमिश्नर, यहां तक कि जो ऑर्थोडॉक्स ब्राह्मण्स थे उनके साथ भी गांधी जी ने कंसल्ट किया, उनके साथ भी मीटिंग की। ऑर्थोडॉक्स ब्राह्मण्स बात मानने को तैयार नहीं थे। उनका कहना था कि जो कुछ ये हो रहा है कि डिप्रेस सेक्शन के लोगों को मंदिरों में नहीं एंटर करने दिया जाता, रोड्स पर नहीं एंटर करने दिया जाता, ये सही है, ये शास्त्रों के अनुसार है, ये जो हिंदू टेक्स्ट हैं उनके अकॉर्डिंग है। तो गांधी जी ने ऑर्थोडॉक्स ब्राह्मण्स को तीन ऑप्शन दिए। पहला ऑप्शन तो ये था कि आप वाइकोम में या फिर ट्रावनकोर में रेफरेंडम करवा लीजिए। अगर रेफरेंडम में सभी लोग मेजोरिटी के साथ ये मानते हैं कि जो कुछ हो रहा है ये सही है तो हम आपकी बात को मान लेंगे। दूसरा ऑप्शन ये दिया गया था मीडिएशन करवा लिया जाए।
ऑर्थोडॉक्स ब्राह्मण्स को बोला गया आप अपनी तरफ से एक सेकुलर सेंड कर दीजिए और सत्याग्रहियों की तरफ से भी हम एक सेकुलर सेंड कर देंगे और दीवान जो है वो वर्डिक्ट को प्रोनाउंस कर देंगे मीडिएशन के बाद। गांधी जी ने यह भी कहा था अगर इस प्रपोजल को एक्सेप्ट कर लिया जाता है तो सत्याग्रहियों की तरफ से जाएंगे मदन मोहन मालवीय। लास्ट में तीसरा ऑप्शन ऑर्थोडॉक्स ब्राह्मण्स को यह दिया गया था कि आप साबित कर दीजिए, मतलब आपको लगता है जो कुछ आप कर रहे हो ये सही है तो आप वो टेक्स्ट लेके आइए जिनके आधार पर आप बोल रहे हो कि ये सही है, कौन से हिंदू टेक्स्ट में ये लिखा हुआ है। तो ऑर्थोडॉक्स ब्राह्मण्स ने तीसरे प्रपोजल को एक्सेप्ट किया। उससे पहले देखो एक खास बात ये, गांधी जी ने ऑर्थोडॉक्स ब्राह्मण्स को पूरा मौका दिया कि आप तीनों में से कोई भी ऑप्शन चूज कर लीजिए और अगर आप सही साबित हुए तो सत्याग्रही आपकी बात मान लेंगे, लेकिन आप गलत अगर साबित हुए तो आपके ऊपर है, आपकी मर्जी है, आप वर्डिक्ट को मानो या फिर ना मानो। तो इससे बहुत सारे जो सत्याग्रही हैं या फिर सपोर्टर्स हैं वो नाराज भी हुए कि अगर हम हार गए तो हमको माननी पड़ेगी ऑर्थोडॉक्स ब्राह्मण्स की बात, लेकिन ऑर्थोडॉक्स ब्राह्मण्स अगर हार गए फिर भी उनकी मर्जी है वो वर्डिक्ट को स्वीकार करें या फिर ना करें। तो इस बारे में गांधी जी के व्यू काफी स्ट्रोंग थे। उनको लगता था ये लड़ाई सच की लड़ाई है और हम हार ही नहीं सकते, हमें पता है हम बिल्कुल ठीक है, मतलब हारने का सवाल ही नहीं उठता। लेकिन ऑर्थोडॉक्स ब्राह्मण्स का जो स्टैंड है वो इससे एक्सपोज हो जाएगा और आखिर में वही हुआ भी। खैर हम उस पॉइंट पे फिर से चर्चा करते हैं। ऑर्थोडॉक्स ब्राह्मण्स ने तीसरे प्रपोजल को स्वीकार किया और वो एक टेक्स्ट लेके आए। टेक्स्ट का नाम क्या था? शंकरा स्मृति। गांधी जी ने कहा कि ये जो टेक्स्ट आप लेके आए हो ये ऑथेंटिक, ऑथेंटिक नहीं है ये टेक्स्ट। और दूसरे जो नारायण मेनन थे या फिर दूसरे उस समय जो बड़े सेकुलर्स थे उनके पास भी उस टेक्स्ट को ले जाया गया और उन्होंने भी माना कि ये जो टेक्स्ट प्रेजेंट किया गया है ऑर्थोडॉक्स ब्राह्मण्स के द्वारा शंकरा स्मृति, जिसमें अनटचेबिलिटी को जायज ठहराया गया है, ये ऑथेंटिक नहीं है। ऐसा करके देखो बेशक वाइकोम सत्याग्रह उस समय खत्म नहीं हुआ था, थोड़ा और लंबे समय तक चला, लेकिन गांधी जी ने पब्लिक ओपिनियन बिल्कुल एकदम से सत्याग्रहियों के पक्ष में कर दी थी और ऑर्थोडॉक्स ब्राह्मण्स को समझ में आ गया था कि जनता उनके साथ नहीं है और उनका जो स्टैंड है वो मोरल नहीं है। तो ये एक मेजर रीजन रहा इस सत्याग्रह के सफल होने का। तो ये कुछ चीजें आप लिख सकते हो जब अगर मेंस में वाइकोम सत्याग्रह के बारे में 10 मार्क्स का या फिर 15 मार्क्स का अलग से क्वेश्चन आ जाता है। अलग-अलग स्टेक होल्डर्स से कंसल्ट करने का फायदा देखो ये हुआ, जैसे गांधी जी पेरियार से मिले और गांधी जी नारायण गुरु से मिले, पुलिस कमिश्नर से मिले, जो महारानी रेजेंट थी उनसे मिले। तो इन सब से मिलने का फायदा ये हुआ, मिथ टूटते गए। जैसे महारानी रीजेंट से जब वो मिले तो ये मिथ टूट गया कि महारानी जो रीजेंट हैं वो इस मूवमेंट के अगेंस्ट हैं। पुलिस कमिश्नर से जब वो मिले तो ये मिथ टूट गया कि पुलिस सत्याग्रहियों को सप्रेस करने का काम कर रही है।
तो ये सब फायदे हुए वाइड वाइड स्केल पे जो कंसल्टेशन गांधी जी के द्वारा किया गया इस सत्याग्रह के दौरान। लास्ट में क्वेश्चंस देख लीजिए जो आपको अटेम्प्ट करने हैं। दो क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करने हैं, एक तो देखो वाइकोम सत्याग्रह से संबंधित और दूसरा PMLA से संबंधित, prevention of money laundering act. दोनों क्वेश्चंस के आंसर आप दीजिए PW onlyias dot com पे। तो आज के डिस्कशन में इतना ही है, कल मिलते हैं फिर से एक नई डिस्कशन के साथ। तब तक आप अपना ख्याल रखिए। Thank you, thank you very much for discussion.